नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vikas G K classes में। और जैसा कि पता है, रोज़ शाम आठ बजे अपनी राजस्थान पशु परिचर की क्लास होती है। तो अपना टॉपिक चल रहा था कल गाय की विदेशी नस्लें। दोस्तों, इससे पहले आप चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को लाइक करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। दोस्तों फॉलो करना Vikas G K classes YouTube channel, Vikas G K classes Facebook page, Vikas G K classes Instagram page भी फॉलो करना। दोस्तों शुरू करते हैं आज की क्लास। गाय की विदेशी नस्लें की थी, थोड़ी सी बात सोची करी थी हमने जर्सी गाय के बारे में। उत्पत्ति स्थान है इंग्लिश चैनल का जर्सी द्वीप समूह इंग्लैंड में पड़ता है, जो ये जर्सी गाय का उत्पत्ति स्थान हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट, जर्सी गाय की फ़ोटो देख लीजिएगा। ये जर्सी गाय की फ़ोटो है दोस्तों। इसका वितरण क्षेत्र, यह नस्ल भारत व राजस्थान में भी दूध अधिक उत्पादन के लिए पाली जाती है, यानी इंडिया में और राजस्थान में जर्सी गाय दूध उत्पादन के लिए पाली जाती है। दोस्तों आगे बात करते हैं जर्सी गाय की और विशेषताएं। गायों में सबसे अधिक दूध काल यानी तीन सौ पैंसठ दिन ही होता है दोस्तों, यानी वर्ष भर दूध देती है गाय, जिसमें से यह चार हज़ार से पाँच हज़ार लीटर दूध देती है पूरे ब्यांत में। गायों में सबसे ज़्यादा फैट इसी में आती है, फाइव पॉइंट फाइव परसेंट फैट इसी की आती है दोस्तों। और सभी गायों में सर्वाधिक औसत वसा चार पॉइंट पाँच से पाँच पॉइंट जीरो तक इसी की होती है दोस्तों, यानी इसमें वसा भी सबसे ज़्यादा होती है, फैट भी सबसे ज़्यादा होती है। आगे बात करते हैं विदेशी नस्ल की दूसरी गाय, और इसका नाम है होलिस्टीन फ्रीजियन, यानी एचएफ जिसे बोलते हैं, होलिस्टीन फ्रीजियन। ऐसी गायें अपने अमूमन घरों में पाली जाती है। उत्पत्ति स्थान है इसका होलैंड, नीदरलैंड, और विश्व में सबसे ज़्यादा दूध देने वाली गाय की नस्ल है। नंबर वन दूध देने में गाय की नस्ल है, छः हज़ार लीटर प्रति ब्यांत दूध देती है दोस्तों, याद रखिएगा। आगे बात करते हैं इसी गाय के बारे में। सबसे कम फैट होती है तीन पॉइंट तीन प्रतिशत, तीन पॉइंट पाँच प्रतिशत इसकी फैट होती है दोस्तों, ध्यान रखना एच एफ गाय की। आगे बात करते हैं अगली नस्ल की, और अगली नस्ल का नाम होगा अपना ब्राउन स्विस। ब्राउन स्विस उत्पत्ति स्थान देखते हैं। यह नस्ल स्विट्ज़रलैंड में पाई जाती है। यह नस्ल विश्व में सभी स्थानों पर मिल जाती है दोस्तों, याद रखिएगा। बात करते हैं विशेषताओं में। इसका रंग भूरा होता है। इस नस्ल का रंग कैसा होता है? भूरा। साथ ही भूरे रंग के विभिन्न प्रकार भी पाए जाते हैं दोस्तों। भूरे रंग में भी साथ साथ अलग भी रंग पाए जाते हैं। सिर चौड़ा, माथा बीच में से धसा हुआ होता है इसका, और सींग मध्यम लंबाई के ऊपर की ओर उठकर अंदर की तरफ मुड़े होते हैं दोस्तों, यानी ऊपर की ओर उठकर अंदर की ओर मुड़े होते सींग हैं। त्वचा लटकी हुई होती है और अडर या एन सुविकसित होता है।
गर्मी सहन करने की क्षमता जर्सी गाय से इसके गाय में अधिक होती है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि दूध उत्पादन तीन हज़ार लीटर से बावन सौ पचास लीटर प्रति ब्यांत इस गाय का होता है। कौन सी गाय पढ़ रहे थे? ब्राउन स्विस गाय पढ़ रहे थे दोस्तों। और ब्राउन स्विस के सबसे ज़्यादा गर्मी सहन करने की क्षमता होती है दोस्तों। और ब्राउन स्विस की मैं आपको फ़ोटो दिखा देता हूँ। ये ब्राउन स्विस की फ़ोटो है और इसमें दूध में वसा की मात्रा चार पॉइंट दो प्रतिशत होती है दोस्तों, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं अगली गाय की नस्ल की, और इसका नाम है रेड डेन। उत्पत्ति कहाँ से होती है? डेनमार्क से होती है। यह संपूर्ण विश्व में ये गाय फैली है दोस्तों। और इसकी विशेषताएं देख, देखते हैं तो इसका रंग होता है लाल, पेट के निचले हिस्से पर सफ़ेद धब्बे होते हैं दोस्तों, और सींग छोटे और ऊपर की ओर मोटे, यानी नीचे से तो छोटे आएंगे, ऊपर जाके क्या होंगे, सींग छोटे से सिरे पर मोटे होते हैं, यानी लास्ट में मोटे हो जाएंगे, नीचे से पतले निकलेंगे और आगे की ओर निकले होते हैं दोस्तों, यानी आगे की ओर निकले होते सींग हैं। और ये इसकी फ़ोटो है दोस्तों, कौन सी गाय की? रेड डेन गाय की है। रंग रंग कैसा है? बिल्कुल लाल रंग की मिलेगी दोस्तों ये गाय आपको। आगे बात करते हैं रेड डेन की विशेषताओं के बारे में। यह नस्ल होलिस्टिन फ्रीजियन से भी काफ़ी समानता रखती है, यानी एचएफ जैसी दिखती है गाय। दूध उत्पादन तीन हज़ार लीटर से पाँच हज़ार लीटर प्रति ब्यांत होगा। दूध में वसा की मात्रा चार पॉइंट दो प्रतिशत होती है दोस्तों, ये भी याद रखना। अगली नस्ल है अपनी, इसका नाम है आयर सायर। इसके उत्पत्ति स्थान बता देता हूँ आपको, स्कॉटलैंड है और विश्व में संपूर्ण जगह ये पाई जाती है दोस्तों। और विशेषता इसकी, इसका रंग हल्के रंग से गहरा लाल, भूरा तथा सफ़ेद रंगों का मिश्रण होता है और सिर छोटा व मोटा होता है। इसके अलावा इसके सींग लंबे व ऊपर की ओर बढ़कर आगे तरफ आगे की तरफ झुके हुए थे होते हैं दोस्तों, ये भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा गर्दन छोटी व मोटी होती है। अडर या एन सुविकसित अथवा अच्छा क्षमता वाला होता है। और इसके अलावा यह नस्ल, यह पशु बहुत अधिक क्रियाशील होता है। दूध उत्पादन कितना होगा? तीन हज़ार से पैंतीस सौ लीटर प्रति ब्यांत होगा दोस्तों। और इसके अलावा देखते हैं इसमें वसा की मात्रा कितनी होगी, तो वसा मिलेगी इसमें चार प्रतिशत, यानी आयर सायर में वसा कितनी होगी? चार प्रतिशत वसा मिलेगी दोस्तों, याद रखना। आगे बात करते हैं नेक्स्ट किस्म नस्ल की, कर्ण स्विस। यह नस्ल एनडीआरआई करनाल के द्वारा ब्राउन स्विस नर नर और भारतीय नस्ल साहिवाल के मादा संकरण से तैयार की गई है। यानी कर्ण स्विस है ना दोस्तों, ये एनडीआर करनाल में जो अपनी संस्थान है ना, उसने ब्राउन स्विस नर और भारतीय नस्ल साहिवाल के मादा से क्रॉस करवा के नस्ल तैयार की है। विशेषताएं इसकी, रंग गहरा भूरा होता है, कभी-कभी माथे पर सफ़ेद धब्बे भी पाए जाते हैं दोस्तों। माथा समतल से धसा हुआ होता है और कान छोटे होते हैं। इसके अलावा गर्दन मध्यम आकार की होती है, हम्प कुबड़ नहीं होती है, बिल्कुल सेम टू सेम विदेशी नस्ल की इस तरह ही है दोस्तों। और प्रथम ब्यांत में की उम्र होती है तीस से बत्तीस माह और दूध उत्पादन तीन हज़ार से चार हज़ार लीटर प्रति ब्यांत पाया जाता है दोस्तों, ये बात आप याद रखिएगा। इसके अलावा इस नस्ल में मैं आपको बता देता हूँ कि वसा की मात्रा कितनी होती है। वसा की मात्रा चार पॉइंट दो से चार पॉइंट चार प्रतिशत तक होती है। दो ब्यांत का अंतर चार सौ से चार सौ चौबीस दिन का होता है, यानी दोनों ब्यांतों का अंतर चार सौ से चार सौ चौबीस दिन का होता है। इसके अलावा अगली नस्ल है कर्ण फ्रीजियन। कर्ण फ्रीजियन है, यह भी नस्ल एन डी आर आई करनाल द्वारा तैयार की गई है दोस्तों। होलिस्टिन फ्रीजियन के सांड यानी एच एफ का तो नर है और थार पर कर, थार पारकर गाय का क्या है, फीमेल है। इसके द्वारा क्रॉस से ये गाय तैयार की है, करनाल की डेयरी ने तैयार की है दोस्तों। इसकी विशेषता बता देता हूँ आपको। रंग काला, सफ़ेद धब्बे धब्बेदार होते हैं और गादी या अडर का रंग भी काला जिस पर सफ़ेद धब्बे होते हैं। कभी-कभी थनों का रंग भी काला हो जाता है और पशु सुस्त होते हैं, यानी ज़्यादा एक्टिव पशु नहीं दिखते हैं दोस्तों। और प्रथम ब्यांत की उम्र होती है तीस से बत्तीस माह में ये गाय प्रथम ब्यांत होता है कंप्लीट। औसत दूध उत्पादन सैंतीस सौ लीटर पर ब्यांत होता है और दो ब्यांत का अंतर चार सौ से चार सौ दी, चार सौ से चार सौ तीस दिन का होता है। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे सेट करना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करना, या आप किसी स्टडी ग्रुप से जुड़े हो या किसी अपने व्हाट्सअप स्टेटस पे ज़रूर लगाइएगा, या व्हाट्सअप किसी स्टडी ग्रुप का हो तो उसमें इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना दोस्तों। शाम को अपनी आठ बजे नेट होती है पशु परिचर की क्लास और सुबह साढ़े छः बजे अपनी इंडिया और वर्ल्ड की करंट अफेयर की क्लास होती है दोस्तों। तो मिलते हैं सुबह दोस्तों। और कल शाम को हम पढ़ेंगे गोवंश की दुधारू नस्लें पढ़ेंगे, मैं टेबल कराऊंगा आपको। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं सुबह साढ़े छः बजे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।